इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री विपिन श्रीमती रजनी सराफ, श्री अनिरुद्ध श्रीमती स्वाति सराफ, पुत्र पुत्री आदि कुमार सराफ, सुहानी सराफ, सराफ ज्वेलर्स, विदिशा, मध्य प्रदेश।
अब यहाँ आचार्य प्रवर कह रहे हैं कि समताहीन श्रमण की क्रियाएँ निरर्थक। किम का हदि वनवासो काय क्लेशो विचित्त वो वासो। अध्ययन मौन पहुदी समदारह्यस्य समनस्स। किम का हदि वनवासो काय क्लेशो विचित्त ओ वासो। अध्ययन मौन पहुदी समदारहिदस्य समनस्स। क्या बात है। समदारह्यस्य समनस्स, समता से रहित श्रमण के लिए। किससे रहित? समता से रहित। समता कहते किसे हैं? समभावों को, समान भावों को, शांति के भावों को समता का भाव कहते हैं। सम समान समता, किसी से राग नहीं, किसी से द्वेष नहीं, मित्रता भी नहीं, शत्रुता भी नहीं। समदा रहियस्य, समता से रहित समणस श्रमण के लिए। श्रमण शब्द कैसे बना है? श्रम करे सो श्रमण। अब क्या श्रमण श्रम करता है? अरे आपको केवल शरीर के ही श्रम दिखते हैं, साधना का श्रम बहुत कठिन है। हिंस पशु पक्षियों का विचरण है, विषधर दिखाई दे रहे हैं, ऊपर भूधर काले काले मेघ गरज रहे हैं और नीचे काले काले ब्याल, काले काले ब्याल सांप विचरण कर रहे हैं। बीच बीच में बिजली चमक रही है, दिख रहा है ये घूम रहा है, जा रहा है, और झमाझम बारिश चल रही है। अब महाराज जी क्या करेंगे?
करके भी क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे, चला के बैठे ही तो है ना, वही बैठ सकते हैं जो सहन कर सकते हैं। तो हो अर्ध निशा का सन्नाटा, वन में बनचारी चरते हों, तब शांत निराकुल मानस तुम तत्वों का चिंतन करते हो। क्या बात है, कितनी बढ़िया बात है। हो अर्ध निशा का सन्नाटा, मध्यरात्रि का समय है, बनचर भी विश्राम करने लगते हैं, वो भी थक जाते हैं। कोई कोई बनचर उसी समय निकलते हैं रात में, वो कुछ भी हो, लेकिन श्रमण मुनि समता का आनंद ले रहे हैं, समता का परिचय दे रहे हैं, समता का पाठ कर रहे हैं, समता की भावना भा रहे हैं और समता का अनुभव कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? समता का अनुभव कर रहे हैं। मुनिजनों को कहा है, अगर समता तुम्हारे पास नहीं है तो वन में रहना। घनघोर वन में भी रहो तो क्या होने वाला है? नहीं, हम तो भयानक जंगल में बैठे हुए हैं। भयानक जंगल में तो बैठे हो, लेकिन समता का परिणाम नहीं आया। राग का संस्कार है, द्वेष का संस्कार है। राग द्वेष के संस्कार में चाहे वन हो और चाहे भवन, कोई फर्क पड़ता नहीं। हम्म, भवने वनेवा, वन और भवन तो बाहर की बातें हैं। आत्मानुभवम, आत्मानुभव, आत्मानुभव होना चाहिए। घन घोर वन में है, हैं तपस्वी हैं, साधना कर रहे हैं, साधना की प्रशंसा है, लेकिन परिणामों में समता भी आनी चाहिए। कसायों की तीव्रता नहीं होनी चाहिए। कसाय परिणामों पर नियंत्रण होना चाहिए। राग द्वेष का परिहार होना चाहिए। वीतरागता, समता हमारे भावों में आना चाहिए। काय क्लेशो, काय क्लेश करना, खड़े हो गए तो खड़े ही हैं, बैठ गए तो बैठ गए। कठिन कठिन आसन लगा ली, आसन लगी है। एक दिन, दो दिन, महीना निकल गया समय, कुछ भी पता नहीं। पद्म पुराण में उदाहरण आया, चातुर्मास स्थापित हुआ, मुनिजन बैठ गए ध्यान में। सुकुमाल की कहानी अलग आती है, सुकौशल और कीर्तिधर की कहानी अलग आती है। पिता पुत्र दोनों मुनि हैं, ध्यान में बैठे तो पूरा चातुर्मास निकल गया। चातुर्मास निष्ठापित करके आहारचर्या को निकल रहे और व्याघ्री ने उपसर्ग कर दिया, बेटे पर उपसर्ग किया। माँ ने माँ मरण करके व्याघ्री बनी। कीर्तिधर की पत्नी रानी सेठानी और पति के दीक्षा लेने से क्लेश भाव को प्राप्त हुई और बेटा ने भी दीक्षा ले ली तो आर्त ध्यान में चली गई। तिर्यंच पर्याय का बंद कर लिया, मरण हो गया, व्याघ्री बन गई उसी जंगल में। और जब कीर्तिधर और सुकौशल दोनों मुनि महाराज पिता पुत्र बस्ती की ओर आहार करने के लिए जा रहे तो देख करके पूर्व स्मृति आई और व्याघ्री ने अपने बेटे सुकौशल पर झपट्टा मारा, उपसर्ग कर दिया। उसी समय पिता कीर्तिधर के लिए केवल ज्ञान हो गया। संबोधन मिला व्याघ्री को और व्याघ्री संबोधन पा करके और बेटे के बक्ष के चिन्ह को देख करके सचेत हो गई, अरे ये तो मेरा ही बेटा था। ऐसे ऐसे उदाहरण हैं प्रथमान योग में, बताओ ऐसे ऐसे उदाहरण। चार महीना ध्यान में बैठे तो बैठे ही हैं, पूरा चौमासा पूरा समय ध्यान में ही निकल गया। ना प्रवचन, ना कक्षाएं, ना शंका समाधान, ना जिज्ञासा समाधान, ना लाइव, ना कोई सम्मेलन, ना संगोष्ठी, ना पर्चा, ना चर्चा, ना खर्चा, ना फ्लेक्स, ना माइक साउंड सिस्टम, ना बड़ा पंडाल, ना मंडप, कोई नहीं। चौमासा निकल गया, कोई नहीं, चौमासा निकल गया। ये चौमासा है कि नहीं है? आप भले से चौमासा मत मानो, पर चौमासा तो यही है। हाँ, क्या प्रभावना की उन्होंने चार महीने? जगमगाहट की प्रभावना तो नहीं की, रेलम पेल मेला ठेला की प्रभावना तो नहीं की। आत्म प्रभावनीयो रत्नत्रय तेजसा सतत में वो क्या आत्म प्रभावनीयो रत्नत्रय तेजसा सतत में वो, रत्नत्रय के तेज से अपनी आत्मा की प्रभावना की। परिणाम क्या निकला? परिणाम ये निकला, कीर्तिधर मुनि महाराज को केवल ज्ञान हो गया। और यहाँ इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये चल रहा है। पंचम काल है, पंचम काल है। पंचम काल में प्रभावनाओं की परिभाषाएं बदल गईं। पंचम काल में प्रभावना के मापदंड बदल गए। पंचम काल में प्रभावना के तौर तरीके बदल गए। चलो, जो कुछ है सो है, जैन धर्म की जय चल रहा है। पंचम काल के अंत तक चलता रहे, जिन शासन बना रहे, मोक्ष मार्गी बने रहें, जिन धर्म जिन शासन का परिचय मिलता रहे, यही बहुत है और यही बहुत बड़ा सौभाग्य है। लेकिन आचार्य महाराज क्या कह रहे हैं? समदा रहितस्य समनस्य, समता से रहित श्रमण के लिए वनवासो वन में रहना, काय क्लेशो काय क्लेश करना, विचित्र उपवासो अनेक प्रकार के उपवास करना, अध्ययन मौन पहुदी अध्ययन करना और मौन आदि करना, किम काहदी, ये सब क्या कर सकेंगे?
क्या कर सकेंगे बताओ, क्या कर सकेंगे बोलो? हमने इतना इतना किया, बहुत अच्छी बात है, बहुत किया तुमने, बहुत बड़ी बात है, इतने सारे उपवास, एकांतवास, शरीर को तप में लगाया, अध्ययन भी, मौन भी सब किया, लेकिन आचार्य कुंद कुंद स्वामी कह रहे हैं, समदा रहिदस्य समनस्य किम का हदी। समता रहित श्रमण के लिए क्या करेंगे? समता रहित श्रमण के लिए वन में रहना, काय क्लेश करना, अनेक उपवास करना, अध्ययन करना और मौन आदि रहना, ये सब क्या कर सकेंगे? अर्थात उद्देश्य की पूर्ति उत्कृष्ट रूप से नहीं कर सकेंगे। भावार्थ, सुख दुख जीवन मरण मित्र और शत्रु आदि में राग द्वेष परिणति रहित भाव समता भाव है। समता भाव का अर्थ क्या? सुख और दुख में, जीवन और मरण में, मित्र और शत्रु में राग द्वेष नहीं करना। हाँ, मतलब इष्ट और अनिष्ट में राग द्वेष नहीं करना, इसका नाम समता भाव है। उससे रहित, उस समता भाव से रहित दिगंबर मुनि के लिए वन में, शून्यागार में, पर्वत के शिखर पर, गुफा में, शमशान आदि में निवास करना क्या कर सकेगा? बताओ, क्या कर सकेगा? कुछ नहीं कर सकेगा। अन्य भी वृक्षमूल अभ्रावकाश आतापन। वृक्षमूल वर्षा का काल आया है, वृक्ष के नीचे बैठ गए, ध्यान कर रहे हैं, बारिश हो रही है और बारिश धीरे धीरे पत्तों से होकर के तुम्हारे शरीर पर गिर रही है। पता नहीं पड़ता कब बूंद गिरेगी। खुले में बैठ जाओ, बारिश हो रही है, सीधा पानी गिरता रहता। सहन करने वाला अभ्यस्त हो जाता है कि पानी गिर रहा गिर रहा, लेकिन वृक्ष के नीचे बैठने पर पानी गिर रहा है ठीक है, पर कब टपकेगा अपने ऊपर ये पता नहीं पड़ता।
और धीरे धीरे एक एक बूंद टपकता रहता है। फिर कभी जब हवा चल जाती है तो झर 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 करके बहुत सारा गिर जाता है, फिर रुक जाता है, फिर गिर जाता है। ऐसे उस वृक्ष के नीचे पूरा वर्षा योग निकाल दिया। अभ्रावकाश खुले आकाश के नीचे मैदान में, खुले आकाश के नीचे मैदान में खड़े हैं, चौपाल पर खड़े हैं, बैठे हैं। सर्दी का समय है, मैदान में नदी के किनारे अभ्रावकाश, आतापन गर्मी का समय है। अब गर्मी के समय में ठंडी जगह पर नहीं और ठंडी के समय में गर्म स्थान में नहीं, ठंडी में ठंडी जगह, गर्मी में गर्म जगह। अब गर्मी आई, पहाड़ के ऊपर चले जाओ, चट्टानें तप रही हैं, पेड़ पौधे सब सूख गए हैं, हरापन कहीं दिख नहीं रहा, और तपती दोपहरी में ध्यान कर रहे हैं। आतापन योग है, तप रहा है शरीर, तप रहा है, आतापन योग। सूर्याभिमुख योग, सूर्य को देखते देखते जिस तरफ सूर्य जा रहा उस तरफ देखते रहना। कुक्कुटासन लगाना, मकरासन लगाना, वीरासन आदि के द्वारा काय को क्लेश करने वाले जो तप होते हैं वे सभी काय क्लेश कहलाते हैं। वह काय क्लेश भी क्या करेगा? सर्वतोभद्र, कनकाबली, मेरु पंक्ति, सिंह निष्क्रीडित आदि अनेक प्रकार के उपवास और ग्यारह ग्यारह अंग पर्यंत अध्ययन तथा मौन आदि भी समता रहित साधु के लिए क्या करेंगे? अर्थात ये सब कुछ भी नहीं करेंगे। ऐसा आचार्य महाराज का यहाँ पर अभिप्राय है। इस अभिप्राय को समझ करके कार्य करना चाहिए, साधना आगे बढ़ानी चाहिए, समता का स्वाद लेना चाहिए।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक थे श्री विपिन श्रीमती रजनी सराफ, श्री अनिरुद्ध श्रीमती स्वाति सराफ, पुत्र पुत्री आदि कुमार सराफ, सुहानी सराफ, सराफ ज्वेलर्स, विदिशा, मध्य प्रदेश।